ऑस्ट्रेलिया से तीसरे टेस्ट मैच में हार के बाद गुस्से में भारतीय टीम के चौथे टेस्ट मैच के लिए महान विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी ने की ग्यारह खूंखार शेरों की टीम, जिसे देख ऑस्ट्रेलियाई कंगारुओं के उड़े होश।
पूर्व
जी हाँ दोस्तों, बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के अंतिम टेस्ट मैच जीतने के लिए दोनों ही टीमें के बीच में करो या मरो की लड़ाई होने वाली है और ये मैच दोनों ही टीमों के लिए काफी बड़ा और महत्वपूर्ण है। तो ऐसे में दोनों ही टीमें चौथे टेस्ट मैच में अपने अपने खूंखार ग्यारह शेरों को मैदान पर उतारेगी और इसी सबको देखते हुए भारतीय टीम के पूर्व कप्तान और एक महान विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी ने अपनी शेरों की प्लेइंग इलेवन ऐलान कर दी है। तो आखिर कौन सा है वो भारतीय टीम के महेंद्र सिंह धोनी द्वारा चुने गए ग्यारह खिलाड़ी, सब कुछ बताएँगे आपको इस वीडियो में। आपसे इतनी गुजारिश है कि अंत तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel sports by zero seven पे एक नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों, आपको पता है कि इंदौर में खेले गए बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का तीसरा टेस्ट मैच में टीम इंडिया को ऑस्ट्रेलिया कंगारू नौ विकेट से हरा दिया।
दिया।
हाँ दोस्तों, इंदौर के होलकर स्टेडियम में टीम इंडिया के दिग्गज बल्लेबाज जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया के बॉलिंग अटैक के आगे सरेंडर कर दिया और इस मैच में टीम इंडिया अपने पहली पारी में 109 रन और दूसरी पारी में एक रन ही बना पाई। तो ऐसे में टीम इंडिया को चौथे टेस्ट के लिए पूरी तरह से तैयार होना पड़ेगा। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि इंदौर टेस्ट मैच में हार के बावजूद भी टीम इंडिया इस सीरीज में दो एक से आगे है। अब और आगे टीम इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथा टेस्ट मैच खेला जाएगा, यानी इस सीरीज का आखिरी टेस्ट मैच जो कि टीम इंडिया के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। तो आइए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि चौथे टेस्ट मैच में टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन क्या होने वाली है। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको बता दें कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच चौथा टेस्ट मैच कल यानी गुरुवार नौ मार्च को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा, जिसकी स्टार्टिंग होगी सुबह नौ बज के तीस मिनट से। तो ये इन्फॉर्मेशन जानने के बाद दोस्तों आपको बताते हैं चौथे टेस्ट के लिए टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन। तो दोस्तों नंबर एक पर कप्तान रोहित शर्मा खेलते हुए नजर आएंगे। अपनी कप्तानी में रोहित शर्मा ने इंडिया को बहुत बड़ी उपलब्धि हासिल करके दे सकते हैं, टीम इंडिया को वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंचा सकते हैं। चौथा टेस्ट यानी इस सीरीज का आखिरी मुकाबला टीम इंडिया के लिए काफी अहम है और जब भी टीम इंडिया के लिए काफी अहम मुकाबला होता है तो रोहित शर्मा की कप्तानी का जलवा देखने को मिलता है।
तो इस
इसके अलावा रोहित शर्मा का बल्ला भी खूब चलता है और रोहित शर्मा टीम इंडिया को लीड करते हुए काफी बेहतरीन नजर में आते हैं।
और बे
ऐसे में चौथे टेस्ट में उनकी वही भूमिका देखने को मिलेगी। चौथे टेस्ट मैच को भारतीय टीम के लिए किसी भी हाल में जीतना होगा। रोहित शर्मा के बाद नंबर टू पर फिर से एक बार युवा बल्लेबाज शुभमन गिल खेलते हुए नजर आएंगे। हालांकि शुभमन गिल तीसरे टेस्ट मैच में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए। पहले इनिंग में शुभमन गिल ने 21 रन बनाए, दूसरे इनिंग में सिर्फ पाँच रन बना पाए। तो ऐसे में शुभमन गिल को चौथे टेस्ट मैच के लिए भारतीय टीम और हमारे लिए कुछ अच्छा प्रदर्शन करके दिखाना होगा, क्योंकि चौथे टेस्ट मैच को जीतना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। और दोस्तों शुभमन गिल के बाद तीसरे नंबर पर एक बार फिर से चेतेश्वर पुजारा खेलते हुए नजर आ सकते हैं, क्योंकि दोस्तों चेतेश्वर पुजारा टीम इंडिया के लिए काफी अहम खिलाड़ी हैं और हर मुश्किल में अपनी बल्लेबाजी से टीम इंडिया को जीत दिलाई है। और वहीं दोस्तों भारतीय टीम को तीसरे टेस्ट में भारतीय टीम की ओर से सबसे ज्यादा रन साठ रनों का योगदान दिए। और उनके बाद नंबर चार पर एक बार फिर से विराट कोहली खेलते हुए नजर आ सकते हैं।
हैं।
हालांकि विराट कोहली भी इस टेस्ट में कुछ अच्छा नहीं कर पाए, लेकिन वो खेल सकते हैं।
और
और विराट कोहली के बाद नंबर चार पर श्रेयस अय्यर के स्थान टीम इंडिया में सूर्य कुमार यादव का एंट्री हो सकता है।
पर सूर्य
सूर्य कुमार यादव टीम इंडिया के लिए काफी अहम खिलाड़ी हैं, जो कि एक सीरीज के मुकाबले को पलटने का ताकत रखते हैं।
और उनके बाद छवें नंबर पर बदलाव होगा। के एस भरत के स्थान पर टीम इंडिया के कप्तान रोहित शर्मा ईशान किशन को मौका दे सकते पहले तीन मैचों में के एस भरत को मौका दिया गया था, लेकिन अच्छा प्रदर्शन न कर पाने के कारण उन्हें चौथे टेस्ट मैच में लेकर कप्तान रोहित शर्मा रिस्क नहीं लेना चाहते।
हैं।
ऐसे में दोस्तों उनके जगह पर रोहित शर्मा ईशान किशन को मौका दे सकते हैं और ऑलराउंडर्स में एक बार फिर से अश्विन और जडेजा की जोड़ी देखने को मिलेगी, क्योंकि अपनी बेहतरीन गेंदबाजी के साथ में बल्लेबाजी भी टीम इंडिया के लिए काफ़ी योगदान दिए हैं। जडेजा ने तो इस टेस्ट सीरीज़ में अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी से सबको आश्चर्यचकित कर दिया। वापसी करते हुए जडेजा ने काफ़ी अच्छा प्रदर्शन किया ऐसे में उनका खेलना पूरी तरीके से तय है।
है। तो है।
और हमें और भारतीय टीम को उनसे उम्मीद होगी कि अपनी गेंदबाजी और बल्लेबाजी से अच्छा प्रदर्शन करे। वहीं दोस्तों अश्विन की बात की जाए तो इस खिलाड़ी ने भी टीम इंडिया के लिए ज़रूरत होती है तो विकेट निकाल के दे देते हैं, जब भी ज़रूरत होती है अपनी बल्लेबाजी दिखा देते हैं।
जब भी जब
ऐसे में उनका खेलना भी पूरी तरीके से तय है। दोस्तों नंबर नौ की बात की जाए तो नंबर नौ पर अक्षर पटेल खेलते हुए नज़र आएँगे।
गे।
दोस्तों इस टेस्ट सीरीज़ में तीसरे टेस्ट मैच में अक्षर पटेल दोनों इनिंग में नाबाद रह गए। दोस्तों अक्षर पटेल गेंदबाजी के साथ साथ बल्लेबाजी में भी अच्छा प्रदर्शन करते हैं और उनके बाद दोस्तों दसवें नंबर पर तेज गेंदबाज उमेश यादव खेलते हुए नज़र आ सकते हैं। उमेश यादव इस टेस्ट सीरीज़ के तीसरे टेस्ट मुकाबले में खेलने का मौका दिया गया।
गया।
वहीं उमेश यादव तीसरे टेस्ट में तीन बहुत ही महत्वपूर्ण विकेट लिए और बल्ले से भी अच्छा प्रदर्शन किया।
किया।
और उनके बाद ग्यारहवें नंबर पर तेज गेंदबाज मोहम्मद सिराज के स्थान पर मोहम्मद शमी खेलते हुए नज़र आएँगे। आज के लिए इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।